जुड़े हैं पुराने साथी।
एक बार मेरे को ये पूछना था कि संविधान कैसे में क्यों खतरे में है, इसका कारण क्या है?
जय भीम नमो बुद्धाय सर।
जी।
Yes sir.
Ravi Ambedkar ji, संविधान खतरे में कैसे है, ये तो थोड़ा सा छोटा सा और उल्टा क्वेश्चन है। पहले मैं इसका जवाब दे दूं क्योंकि आपका सवाल बनना अधूरा रह जाएगा। सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, जब हम प्रियम्बल रोज पढ़ते हैं, आज पढ़ा नहीं गया, उससे कोई फर्क भी नहीं पड़ता कि नहीं पढ़ा गया, हमको समझ आना चाहिए। तो प्रियम्बल कहता है कि सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय मिलना चाहिए वी द पीपल, यानी हम भारत के लोग को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक। तो आप ये देखें कि भारत के लोगों को क्या सामाजिक न्याय मिल रहा है, समाज में न्याय सबको बराबर हो रहा है। फिर आप देखें क्या आर्थिक आधार पे क्या सारे लोग बराबर हैं, बहुत ज्यादा गरीबी अमीरी तो नहीं है। फिर आप देखें कि राजनीतिक स्तर पर क्या सबको राजनीतिक मौके बराबर मिल रहे हैं। आप देखें कि क्या कोई आदमी अगर गरीब है और वो चुनाव लड़ना चाहता है तो क्या लड़ पा रहा है, या कोई आदमी सक्षम है लड़ना चाहता है तो क्या लड़ सकता है। ये उसकी पहली लाइन है। दूसरी लाइन है विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, यानी कि आपके पास में स्वतंत्रता होनी चाहिए। जब आप कहीं कोई विचार दें, चाहे टीवी पे, चाहे अखबार में, चाहे कहीं बोलकर या कहीं खुलेआम बोलें, आप दहाड़ दहाड़ के बोलें, अभिव्यक्त करें अपने आप को, जो आपके अंदर है वो कहें, कुछ भी है, चाहे वो चाहे वो गवर्नमेंट के अगेंस्ट में है, चाहे वो किसी व्यक्ति के अगेंस्ट में है या नहीं है, अगर उसकी पर्सनल कोई हर्ट नहीं हो रहा है तो। विश्वास, जो आपका विश्वास है उसको कोई हिला तो नहीं रहा है। जो विश्वास आप करते हैं, कोई जबरदस्ती तो नहीं कह रहा है आपसे कि आपका ये विश्वास ये ठीक नहीं है, आप मेरा विश्वास मानो, मेरी बात मानो। जो धर्म है या पंथ जिसको बोला जाता है, वो आप दिन में दस बार बदलने के लिए फ्री हैं। यानी कि आप दो बज के दो बजे दिन के एक धर्म में जा सकते हैं, फिर दो बज के दस मिनट में दूसरा धर्म अपना सकते हैं, दो बज के बीस मिनट पे ती-, तीसरा धर्म अपना सकते हैं, दो बज के चालीस मिनट पे चौथा, और दो बज के पचास मिनट पे पांचवा, और फिर दो तीन बजे छठा, और फिर दोबारा से वही रिपीट कर सकते हैं। यानी एक दिन में आप दसियों बार धर्म बदल सकते हैं। ये उसमें स्वतंत्रता है। और उपासना की, आप कोई भी उपास्य आपका कोई भी हो सकता है, कोई भी आपका आराध्य हो सकता है, उसकी उपासना कर सकते हैं। क्या इसकी स्वतंत्रता पूरे भारत में सब वी द पीपल को है? इसके बारे में आप देखें कि उसका जवाब हाँ में आता है या ना में आता है।
फिर आता है कि जो प्रतिष्ठा है व्यक्ति की और जो अवसर है, यानी जो मौका है और जो उसका मान सम्मान प्रतिष्ठा है, वो वी द पीपल की सभी लोगों के लिए बराबर है या नहीं है। तो देखें कि आप समता में है नहीं है, इक्वलिटी है नहीं है, और फिर देखें कि व्यक्ति की गरिमा बंधुता में है या नहीं है, यानी वो गरिमा उसको मिलती है नहीं मिलती है। तो आप देखेंगे सड़क पे पड़े हुए लोग हैं, उनको तो बेचारों को ये नहीं पता कि व्यक्ति क्या होता है, गरिमा की तो बात बहुत दूर है। अगर इन सारे सवालों का जवाब हाँ है तो संविधान ठीक है, काम कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। और अगर इनमें से किसी एक का भी जवाब ना है तो फिर दिक्कत है। फिर आप ये कह सकते हैं कि संविधान खतरे में, ऐसा प्रचारित किया जाता है कि संविधान खतरे में, दरअसल संविधान खतरे में नहीं है, खतरे में तो वी द पीपल है। लोग हमारे जो प्रचारक हैं और जो बताने वाले हैं ना, वो उल्टा करके बताते हैं। अभी यहाँ बात चली थी, जो सारथी जी एक इंटरव्यू ले रहे थे और बातचीत कर रहे थे, तो उसमें कह रहे थे कि संविधान पावर हाउस है, पावर हाउस। तो हमारे यहाँ बड़े सारे पावर हाउस होते हैं, बिजली के घर होते हैं। तो हमारे पुराने जहाँ हम रहते थे वहाँ पर बिजली चली जाया करती थी। अभी दिल्ली में तो नहीं जाती, दिल्ली में तो मौज है, चौबीस घंटे आती है। तो जहाँ पहले रहते थे वहाँ बिजली चली जाती, तो कहते थे पावर हाउस से बिजली चली गई। तो भाई पावर हाउस से बिजली कैसे चली गई? पावर हाउस में क्या बिजली बनती है? क्या पावर हाउस बिजली बनाता है? क्या वहाँ बिजली जनरेट होती है? अगर पावर हाउस में बिजली घर में बिजली बनती होती तो जाती क्यों? फिर तो वहीं रहती, वहीं बनती, मिल जाती। इसलिए संविधान को जो कहते हैं वो पावर हाउस है, वो दरअसल पावर का रेगुलेटरी सिस्टम है, उसकी अपनी कोई पावर नहीं है। वो कहीं से पावर ले रहा है और बिजली घर की तरह हमें दे रहा है। अगर उसकी पावर पीछे से कट हो गई और नहीं आई तो दुनिया का कोई भी संविधान हो आपको कुछ नहीं दे सकता, बेकार है वो। इसलिए पावर हाउस संविधान नहीं होता है। इसको दिमाग से निकाल दें कि संविधान खतरे में है या संविधान पावर हाउस है। ना तो संविधान खतरे में है और ना संविधान पावर हाउस है। हम वी द पीपल खतरे में हैं और हम ही उसको बिजली देते हैं, हम ही उसको पावर देते हैं। जब हम ही खतरे में हैं तो उसको पावर हाउस को बिजली देगा कौन, संविधान को ताकत देगा कौन? और जब ताकत नहीं देगा तो संविधान कुछ नहीं कर सकता। संविधान तो हमारी ताकत को हमें ही देता है डिस्ट्रीब्यूट करके। इसलिए तो कहते हैं कि we the people of India है, we the constitution of India नहीं बोलते उसको। हम संविधान के लोग नहीं बोलते, हम भारत के लोग बोलते हैं। इस बात को सभी लोगों को अच्छी तरह समझ लेना चाहिए और इस शब्द को बदल देना चाहिए। ये जो बार-बार हमको रटवाया जा रहा है, दरअसल हमारे तो विचारक और प्रचारक सोचते नहीं है, ऐसा ऐसा शब्द गढ़ते हैं जिसका ना ऊपर कहीं कुछ है ना नीचे कुछ और है। सीधे सीधे बोलो कि वी द पीपल खतरे में है, हम खतरे में हैं। जब सीधा सीधा हम खतरे में हैं और बोलेंगे तब ये बात क्लियर होगी कि हम खतरे में हैं, और अगर हम खतरे में हैं तो फिर हमें कैसे बचना है।
हम बचेंगे, वी द पीपल बचेंगे तो संविधान तो ऑटोमेटिक बचेगा। और जब वी द पीपल ही खत्म हो जाएँगे तो संविधान कहाँ बचेगा? ये ठीक ऐसे है कि कोई व्यक्ति ये कहता हो कि मैं अपने अपने शरीर को बचाऊँगा तो तो बचूँगा, और शरीर को नहीं बचाऊँगा और कहता रहे कि मैं बचूँगा बचूँगा, अरे जब शरीर ही खत्म हो जाएगा तो मैं बचूँगा कहाँ से? ये बात बिल्कुल अच्छी तरह से समझ लें और इसको अच्छी तरह से जान लें तो बेहतर होगा, और अगर नहीं जानेंगे तो दिक्कत आएगी। ये बात बार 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 बताई जाती है। तो इसलिए इसलिए जो वी द पीपल इसका नाम है और जो हम काम कर रहे हैं वो सही मायने में सारे लोग मिलके हम वो काम कर रहे हैं जिसके लिए दुनिया में शोर मच रहा है और लोग लगातार लगातार प्रचार प्रसार कर रहे हैं कि संविधान बचाना है, संविधान बचाना है। उनको अपने शब्द बदल देने चाहिए, उनको ये कहना चाहिए कि हमें अपने आप को बचाना है, हमें अपने बच्चों को बचाना है। हम बचेंगे, बच्चे बचेंगे तो देश बचेगा। किसी देश में से अगर सारे लोग खत्म हो जाए तो वो देश खत्म हो जाता है। देश तो लोग होते हैं, जमीन को देश थोड़ी बोलते हैं, फैक्ट्रियों को देश थोड़ी बोलते हैं। किसी देश की सड़क बहुत ज्यादा अच्छी हो तो वो देश थोड़ी होता है, देश तो वहां के लोग होते हैं। हम रिसोर्सेस और जो ह्यूमन रिसोर्सेस है, जो मानव के संसाधन है, वही देश होते हैं, वही स्टेट होते हैं, वही राज्य होते हैं। इसीलिए संविधान में कहा गया है वी द पीपल. संविधान में कहाँ कहा गया है कि we the we the road या वी द बिल्डिंग या वी द फैक्ट्री या वी द money या वी द ट्रेजर, कहाँ कहा गया है? वो संविधान कहता है, देश कहता है, हम ही तो है खजाना। हाँ, और जब हम ही खत्म हो जाएँगे, हम ही मर जाएँगे, जब वी द पीपल ही खत्म हो जाएँगे, तब संविधान खत्म होगा। हालाँकि हम खत्म होने के बाद में रोने के लिए जीवित होंगे नहीं, क्योंकि हम तो मर जाएँगे। तो इस सेंटेंस को बदल के हमें कहना है कि हमें आपस में एक दूसरे को बचाना है और बचना है। तो बचने का तरीका उस पावर हाउस में है, यानी कि संविधान में है, रेगुलेटरी है। कैसे है? संविधान ये कहता है कि आप लोगों ने एक व्यवस्था बनाई है, यानी हम वी द पीपल ने एक व्यवस्था बनाई है और वो हमने पास की है। वो हमने ये पास की है कि जिसकी जितनी संख्या ज्यादा होगी और 50% से ज्यादा होगी, मैं एमपी एमएलए की बात नहीं कर रहा हूं, वो तो हमारे रिप्रेजेंटेटिव होते हैं। दरअसल टोटल जनसंख्या की बात हो रही है भारत में। संविधान वी द पीपल से चलता है, संविधान एमएलए एमपी से नहीं चलता। तो अगर 50% से ज्यादा यानी 51% अगर लोग हो जाते हैं देश में एक तरफ, और वो ये कहते हैं कि आज से ये काम होगा, तो दुनिया की कोई ताकत नहीं है जो भारत में उस काम को होने से रोक दे। वो रुक नहीं सकता, क्योंकि 51% लोग हैं और संविधान कहता है कि मैं बहुमत से चलता हूं और बहुमत 1% का भी भारी होता है। इसलिए हमको उस संख्या बल को इकट्ठा करना है।
और आज जो लड़ाइयाँ होती हैं वो तलवारों से, तीरों से, बंदूक से नहीं होती। आज की लड़ाइयाँ जो होती हैं वो जनसंख्या बल से होती हैं, जहाँ संविधान लागू होता है। संविधान ही खत्म हो जाए और इसकी लागू होने की मान्यता खत्म हो जाए और ये डिक्लेयर हो जाए कि अब संविधान की मान्यता लागू नहीं है, तब आप पूरी तरह से खतरे में आ जाएँगे। क्योंकि आपकी अगर जनसंख्या भी ज्यादा है, आप इक्यावन परसेंट, बावन परसेंट, पचपन परसेंट आ भी गए, तो फिर आप करोगे क्या? क्योंकि अब तो बहुजन का कोई फायदा है नहीं, बहुमत का कोई फायदा है नहीं, अब तो समण होने का फायदा है नहीं। फिर आपको सड़कों पर आना पड़ेगा, एजिटेशन करना पड़ेगा, फिर नारे लगाने पड़ेंगे जैसे आपने लगाए थे उस समय, अंग्रेजों भारत छोड़ो, go back, go back, British go back, ये सब आपको करना पड़ेगा, असहयोग आंदोलन करना पड़ेगा, बहुत सारी चीजें निकलेंगी, रैली निकलेंगी, पूरा देश रुक जाएगा, स्टक हो जाएगा। फिर आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी और हो सकता है वो हो भी या ना हो, क्योंकि अंग्रेज तो बाहर के चले गए, मगर अभी जो लोग हैं उनमें फिर तिकड़म होगी, क्योंकि हम लोग तो बहुत सारी संगठनों में बटे हुए हैं और बहुत सारे जाति के सिस्टम में बटे हुए हैं। और इससे भी बढ़कर एक चीज है जो हमें बांट रही है और वो है हमारा ईगो और अहम। हमारा ईगो और अहम इतना ज्यादा है कि अभी हम जरा सी बात, अभी यहीं मैं फोन, यहीं बात करते करते किसी को नाम के पीछे जी ना लगाऊँ या किसी को बीच में रोक दूँ या गलती से कोई बात ऐसी निकल जाए, बस उसका ईगो हर्ट हो गया, फिर भाड़ में गया संविधान खतरा और तेल की, की आजादी और क्रांति, वो सब बेकार की बात है भाई। पहले तो मेरा और, और मेरे को पाठ और पढ़ा जाएगा कि अभी अभी आपने कहा नहीं था व्यक्ति की गरिमा, तो व्यक्ति की गरिमा कोई चीज नहीं होती। आप भी बता, बता रहे थे आपने मेरी गरिमा का हनन कर दिया, अब मुझे नहीं चाहिए संविधान, अब मुझे नहीं चाहिए आजादी, अब नहीं चाहिए मुझे स्वतंत्रता, अब नहीं चाहिए मुझे मान सम्मान, चला जाएगा और पचास जगह जाके प्रचार करेगा कि we the people में तो हमको ऐसा कह दिया। यहाँ हम जब कहते हैं किसी संगठन को कि भाई इतने सारे संगठन हो गए, तुम्हारा काम अब खत्म हो गया, अब सब इकट्ठे हो जाओ तो फिर बात बनेगी, तो उनकी गरिमा हनन हो जाती है, उनका मान सम्मान ठेस हो जाता है, उनकी बेइज्जती हो जाती है, उनकी इज्जत खत्म हो जाती है। वो मरने को तैयार है मगर अहम छोड़ने को तैयार नहीं है। यहाँ लोग आते हैं और अहम लेके आते हैं और चले जाते हैं, उनको खतरा ही नहीं लगता। बात करेंगे संविधान खतरे में है, सब चीज खतरे में है, मगर उसको लागू नहीं करेंगे, उसको समझेंगे नहीं। तो ऐसे नासमझ लोगों की वजह से हमारी तो पूरी की पूरी नस्ली खतरे में आ गई। क्योंकि दिक्कत हमारी ये है कि जब तक जनसंख्या बल इकट्ठा नहीं होगा संविधान हमें बचाएगा नहीं, और जनसंख्या बल तब इकट्ठा होगा जब लोग इकट्ठे होंगे, और लोग तब इकट्ठे होंगे जब उनको कोई यहाँ पर आकर बताए कि भाई हम इकट्ठे होंगे तो बचेंगे। और जो बताए वो बार बार बताए, बार बार बताए, मगर जिनको बताए वो झाड़ पे चढ़ जाएँ, वो चने के झाड़ पे चढ़ जाएँ, उनके अहम ऊपर चढ़ जाएँ, उनके दिमाग खराब हो जाए और वो लगे कि अरे ये है तो सही, यहाँ भौंकने के लिए इतने सारे लोग तो हैं, हम नहीं सुनते, इनकी भाड़ में जाए, हमारा तो अहम ऊँचा है।
जो बाबा साहब ने बताई है कि हम ऑर्गेनाइज नहीं हो पा रहे हैं और ऑर्गेनाइज होने के लिए हमको हर तरह से मेहनत करनी है और ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है, बस अपना अहम छोड़ना है, अपना ईगो छोड़ना है और अपनी छोटी समझ को घर छोड़ के संविधान की समझ को अडॉप्ट कर लेना है। कुछ समय के लिए अपने छोटे मोटे इशू को छोड़ दो छोटी छोटी बातें छोड़ दो, लोगों पे अपना विद्युतता झाड़नी छोड़ दो, बहुत बड़ी जानकारी, बहुत बड़े तर्क वितर्क छोड़ दो, इनमें कुछ नहीं रखा हुआ है। अगर आप इकट्ठे हो जाओगे और ज़िंदा रहोगे तो खूब तर्क वितर्क करना। आप इकट्ठे हो जाओगे और ज़िंदा रहोगे तो खूब आप एक दूसरे को अहम दिखाना। आप इकट्ठे हो जाओगे, बच जाओगे तो अपनी कार, कोठी, बंगला खूब दिखाना। आप इकट्ठे हो जाओगे, बच जाओगे तो खूब अपनी बुद्धिमानी दिखाना कि आप कितने विद्वान हो, कितने प्रोफेसर हो, कितने डॉक्टर हो, कितने इंजीनियर हो, कितने आप पैसे वाले हो, सब दिखाना। और जब आप जिंदे नहीं रहोगे और इकट्ठे नहीं होगे तो दिखाओगे किसको? आप तो मारे जाओगे। अब नहीं मारे जाओगे, दस साल में मारे जाओगे, कोई बीस साल में मारे जाएगा, तीस साल में तो सब खत्म हो जाएगा। वैसे भी बहुत सारी चीजें आने वाली है, एक तो मशीनें आने वाली हैं, ऊपर से महँगाई बढ़ गई है और काम रोजगार धंधा आपके पास है नहीं, तो बहुत तरह से मार पड़ने वाली है। और बचने का एक ही रास्ता है, अब मान लो या मरने के बाद मान लो या मरते मरते कह जाना कि भाई ये रास्ता तो हमें बताया था मगर हमने माना नहीं। सारे बुजुर्ग यही चिल्लाते हैं, सारे संत यही चिल्लाते हैं, बाबा साहब यही चिल्लाते चिल्लाते चले गए। बुद्ध ने तो करके दिखाया, बाकायदा बचा के दिखाया, एक्सपेरिमेंट करके दिखाया, और आपने भी एक्सपेरिमेंट कर लिया। दो अप्रैल अट्ठारह को जब आपका संविधान एक पेज निकाल के फाड़ के फेंक दिया गया तो वो वापस इतनी आसानी से नहीं आया। आप चाहे कोर्ट में जाओ या कहीं जाओ, वो नहीं आया वापस। चाहे आप किसी नेता के दरबार में जाओ, नहीं आया वापस। आप कहीं कितने बड़े मिनिस्टर अफसर होंगे, नहीं आया वापस। आप कितने बड़े विद्वान होंगे, नहीं आया वापस। आप कितनी बड़ी आपकी पहुँच होगी, आप कितने बड़े तर्क वितर्क करने वाले होंगे, कितना बड़ा अहम होगा, नहीं आया वापस। वो जब आया जब आप सड़क पे आके इकट्ठे हो गए। जब संविधान को आपने ये कह दिया कि सुनो संविधान, अब हम इकट्ठे हैं, तो संविधान ने आपके आगे मत्था झुकाया, नतमस्तक हुए और उन्होंने संविधान ने कहा जैसा हुक्म मेरे आका, और आपका वो पन्ना संविधान में लग गया। आपके जितने पन्ने फटे हैं वो सारे के सारे लग जाएँगे अगर आप इकट्ठे हो जाओगे, और जो अभी तक नहीं लिखे गए हैं, नहीं लगे हैं, वो भी लग जाएँगे अगर आप इकट्ठे हो जाओगे। इसमें ज्यादा मत्था नहीं मारना है, ज्यादा बात नहीं करनी है, ज्यादा इसमें फिलॉसफी नहीं गढ़नी है। ये बहुत छोटी सी बात है। इसमें बेसिकली अब करने का समय है, इसका जिक्र करने की जरूरत नहीं है। इसको बार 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 लोगों को ये कहने की जरूरत नहीं है कि मैं इतना बुद्धिमान हूँ, या संविधान ऐसे कहता है, या आर्टिकल ऐसे कहता है, या ये वाला अनुच्छेद ये कहता है, या मैंने इतना संविधान पढ़ लिया। भाई जब जिंदे रहोगे तब संविधान पढ़ाते रहना, जब जिंदे रहोगे तो संविधान की कॉपियाँ बांटते रहना। अभी तो अस्तित्व की लड़ाई है, जिंदे रहने की लड़ाई है। जिंदे रहोगे तो सारे काम कर लेना, आपस में अपने भाइयों को खूब काटना, पर जिंदे रहने का तो काम कर लो।
तो जिद अगर जिंदे रहने की नहीं है तो फिर मरने की तैयारी कर लो, फिर बच्चों को अपने हाथों से दफन करने की तैयारी कर लो, फिर उनके बच्चे तो शायद पैदा भी ना हो क्योंकि जो बच्चे दफन हो जाएँगे, तो दोनों में से एक काम के लिए तैयार रहो। और ये सच है, ये झूठ नहीं है, ये सच है, क्योंकि जिन लोगों के पास काम नहीं होता, जिनके पास रोजगार नहीं होता, जिनके पास एजुकेशन नहीं होती, जिनके पास में समाज नहीं होता, जो इकट्ठे नहीं होते, जो एक डिसीजन पर नहीं चलते, जो एक बात नहीं मानते और जो अपनी बुद्धि तक लड़ाते हैं, जो चारों दिशाओं में भागते हैं, जितने ज्यादा विद्वान उतनी ज्यादा दिशाएँ, उतने ज्यादा विचार होते हैं, उनका सर्वनाश होना निश्चित है, निश्चित, उसको रोक नहीं सकता कोई अटल नहीं है। तो अभी अपने तर्क वितर्क, अपनी विद्वता को, अपने पैसे को, अपने अहंकार को साइड में रखो। और जिन जिन संगठनों में काम करते हुए या जो जो संगठन वाले आते हैं, अभी एक बाढ़ सी आ गई है, नई बाढ़ आ गई है। आप फेसबुक व्हाट्सएप उठाइए, हर आदमी लगा हुआ है, जोड़ो जोड़ो जोड़ो, क्योंकि वी द पीपल हल्ला मचाता है ना कि भाई जुड़ना है जोड़ना है, तो वी द पीपल तो कहता है जुड़ना भी है और जोड़ना भी है, मगर उन्होंने एक शब्द उठा लिया है, जोड़ो जोड़ो, मतलब वो सारे के सारे लोगों को जोड़ने निकल गए, संगठनों को जोड़ने निकल गए, तरह तरह की बातें कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि उनका धंधा चलता है, उनका यहाँ चंदा चलता है, उनके बच्चे से पलते हैं। भाई वो बच्चे भी नहीं बचेंगे। ये जो लोग अगर पैसे ले लेके अपना काम चला रहे हैं या संगठन चला रहे हैं, ये संगठन भी नहीं बचेंगे, क्योंकि जब आंधी आएगी और तूफान आएगी तो सारे मारे जाएँगे। जब इकट्ठे नहीं होंगे तो उसको लड़ेगा कौन, उससे बचेगा कौन? आज के समय में संविधान जब तक है, जब तक बहुजन जनसंख्या वाला आपके पास होगा, तब तक तो बचने की गारंटी है। आप इकट्ठे नहीं होगे, आपका जनबल ज्यादा नहीं होगा तो संविधान आपको बचाएगा नहीं, तो आपके मरने की गारंटी है। जैसे अब तक हम मरते आए हैं, सत्तर साल में हमारे पास में सबसे ज्यादा संख्या है, हम बहुजन हैं, हम समण हैं, मगर बहुजन और समण होते हुए बाद भी हमारे सारे अधिकार चले गए, क्योंकि हम बहुजन और समण सिर्फ दिखावे के लिए हैं। हम चिल्लाते हैं कि हमारा बहुजन समाज है, हम बहुजन हैं, हम मूल निवासी हैं, मगर स्थिति यह है कि मूल निवासियों के हजार टुकड़े हैं और बहुजनों के लाखों टुकड़े हैं। तो कहने के लिए कागजों में या भाषणों में या बड़े बड़े जोर जोर से कहने को बहुजन है, मगर बहुजन का या मूल निवासी का या इकट्ठे होने का कोई काम नहीं किया किसी ने भी। बस नाम लिया है, नाम बड़ा अच्छा है, मगर नाम के पीछे काम करने के लिए कोई नहीं आया। अगर काम करने आते और हम बहुजन हो जाते तो भी ये स्थिति नहीं आती, तो शायद वी द पीपल की सोच की जरूरत भी नहीं पड़ती, काम वैसे ही बन जाता। मगर अब तो सबको इकट्ठा होना पड़ेगा। अब हमारे पास में कोई और ऑप्शन नहीं है। हम बहलाने के लिए पचास बातें कर सकते हैं, अपना दिल बहलाने के लिए, अपनी बात बहलाने के लिए, अपनी बुद्धि दिखाने के लिए, लोगों को आतंकित करने के लिए, लोगों को ये दिखाने के लिए कि मैं कितना जानकार हूं, बड़ी बड़ी बातें कर सकते हैं, बड़े बड़े किताबें, बड़े बड़े फिलोसफर रट सकते हैं।
मगर सच बात यह है कि हमें तो एक ही चीज से काम चल जाएगा, जो बाबा साहब ने कहा संगठित रहो, उसी से हमारा बेड़ा पार हो जाएगा, हमें दूसरी चीज की जरूरत ही नहीं है। आप शिक्षित नहीं है कोई बात नहीं, आपके पास डिग्री है नहीं है, आपके पास इतनी समझ है, वही शिक्षा काफी है कि आपको जुड़ना है। आपको कोई एजिटेशन भी नहीं करना है, कहीं तलवार लेके तीर लेके नहीं जाना है। बस एजिटेशन वही होता है कि जनसंख्या बल एक साथ इकट्ठा हो गया, वो अपने आप एजिटेशन हो जाता है, अपने आप संविधान आपके आगे झुक जाता है, वो आपके अधिकार आपको निकाल के दे देगा। सिर्फ उसको दिखाना होता है कि हम इकट्ठे हैं। भारत में जो लोग इकट्ठे हैं, संविधान उनके दरवाजे पर जाता है, उनका बच्चा मर जाता है तो पचास लाख मिलते हैं। जो लोग इकट्ठे नहीं है उनका बच्चा मरता है तो पांच हजार नहीं मिलता, कोई पूछता नहीं, उसकी लाश के लिए कफन नहीं मिलता क्योंकि इकट्ठे नहीं है। जो लोग इकट्ठे हैं उनके दरवाजे पर संविधान जाता है और कहता है बताओ क्या चाहिए, तो उनके घर बैठे संविधान पहुंच के उनको सुरक्षा देता है। और हम संविधान संविधान चिल्लाते रहते हैं और हम एजिटेशन करते रहते हैं, लोगों को इकट्ठा करते रहते हैं, संविधान हमारी सुनता नहीं। क्योंकि संविधान तो साफ साफ कहता है, संविधान के अंदर भेदभाव नहीं है, संविधान समानता पर आधारित है, सम पर आधारित है। वो तो चिल्ला चिल्ला के कह रहा है कि भाई मैंने कब मना किया है, तुम्हारे कौन से अधिकार मैंने मार लिए हैं, जनसंख्या बल तो दिखाओ मुझे, इकट्ठे होके तो दिखाओ मुझे, परमानेंट इकट्ठा होने का एक मेरे पास सर्टिफिकेट तो भेजो, फिर देखो मैं तुम्हारी सेवा कैसे करता हूँ कैसे नहीं करता हूँ। मैंने अब तक तुम्हारी सेवा नहीं की है, मगर मैं सारी सेवा पूरी कर दूंगा, इकट्ठे होके जब तक नहीं आओगे। इसलिए वी the people बार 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 कहता है कि सारे तालों की चाबी एक ही है, इकट्ठा होना है। मगर बहुत सारे जो बहुत शातिर दिमाग के लोग हैं वो बड़े बड़े क्वेश्चन पूछते हैं, क्योंकि दिमाग में कीड़ा है ना, दिमाग खराब हुए पड़े हैं उनके, उनको बचना बचना तो है नहीं, खुद भी मरेंगे हमें मरवा देंगे। नेता कौन है? अरे भैया संघ का नेता संघ ही होता है। अगर तुम पढ़ते नहीं हो, लिखते नहीं हो, समझते नहीं हो तो कितनी बार तो बताया, फिर बता रहे हैं। संघ का नेता संघ होता है। बुद्ध ने संघ के नियम बनाए, वो भी नेता नहीं थे संघ के, वो भी संघ नायक नहीं थे, वो भी संघ के ही थे। जैसे बाकी लोगों को भंते बोला जाता था, वैसे बुद्ध को भी भंते बोला जा, बोला जाता था। किसी का काम अलग, किसी का काम अलग, किसी का काम, सबके काम अलग अलग थे, मगर सब बराबर थे। फिर पूछते संघ का उद्देश्य क्या है? ऐसी बीमारी दिमाग में घुसी हुई है कि जब तक उनको ये ना बता दो कि ये काम क्या करेगा, संघ का क्या इसके लिए इकट्ठा कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, तब तक उनको चैन नहीं आता और सोचेंगे नहीं एक मिनट भी। अरे भाई दो तरह के काम होते हैं। एक व्यक्ति होता है कि पहले एक उद्देश्य निर्धारित करता है, उसके लिए काम करता है, और एक होता है कि इकट्ठा होना ही काम है। जो लोग इकट्ठा करते हैं उद्देश्य के लिए, वो लोग मतलबी होते हैं, स्वार्थी होते हैं। पहले वो एक स्वार्थ रखते हैं, पहले एक उद्देश्य रखते हैं जिसको वो ऑब्जेक्ट बोलते हैं, और फिर कहते हैं इसके लिए हम इकट्ठा कर रहे हैं। और दुनिया में एक उद्देश्य और भी है कि संघे शक्ति, यानी कि इकट्ठा होना ही शक्ति है।
तो इकट्ठा होना सबसे बड़ा उद्देश्य है। इसको उद्देश्य नहीं मानते क्योंकि किसी ने बताया नहीं। और जिन लोगों को पता है कि इकट्ठा होने का ही उद्देश्य है, सब हो जाएँगे, उन लोगों ने तो बाजी मार ली। वो लोग बिना किसी मतलब के सिर्फ़ इकट्ठे हुए, उन्होंने कहा इकट्ठा होना ही हमारा उद्देश्य है, संगे शक्ति है, और वो इकट्ठे हो गए और बाजी मार के ले गए। आज वो लोग पूरा मज़ा कर रहे हैं। हमारे बच्चे पानी पानी के लिए परेशान है और उनके बच्चे पानियों में तैर रहे हैं। सिर्फ़ इसलिए कि उन्होंने उस उद्देश्य को समझा कि इकट्ठे होना, और वो है भी बड़ी संख्या में कम, हम तो संख्या में बहुत ज़्यादा हैं। इसलिए जो लोग इफ़ और बट लगाते हैं, जो प्रश्न पूछते हैं, जो यहाँ विद्वता झाड़ने आते हैं, जो झाड़ते हैं, अच्छी बात है, अपने दिमाग को पैना करें, खूब करें, खूब विद्वता दिखाएँ, मगर काम करें, काम। खाली तर्क वितर्क करने से, खाली सीखने से, खाली समझने से बेड़ा पार नहीं होता। बेड़ा पार होता है कम करने से, कम काय कम करने से, कार्यक्रम करने से, लोगों को बताने से, लोगों को जगाने से। यहाँ संख्या 123 है, कभी यहाँ संख्या एक सौ पैंसठ और 200 और दो सौ पैंसठ 300 भी होती थी, क्योंकि कार्यक्रम में लोग समझ समझ के जा रहे हैं, मगर समझ के वो संतुष्ट हो रहे हैं। वो कह रहे हैं बहुत बढ़िया बताया, देखो यही रास्ता है, और मैं इसके बारे में और भी अच्छा बताता हूँ। भाई Sudhir Raj Singh क्या बताता है, ये सत्य प्रकाश परिहार क्या बताता है, ये जो छुट्टालाल जाटव ये क्या बताता है, मैं तो इससे अच्छा बता सकता हूँ, मगर बताने से तो बात नहीं बनती है। हम तो इसलिए बताते हैं क्योंकि हम काम भी कर रहे हैं, लोगों को जोड़ भी रहे हैं, मगर ये काम अगर दस लोग करते रहेंगे तो दस हज़ार साल में पूरा नहीं होगा। ये तो सबको करना है, क्योंकि इकट्ठा तो सबको होना है। अगर थोड़े बहुत लोगों को इकट्ठा करके काम चल जाता, फिर तो यहाँ पे इतना ज़्यादा दिमाग लगाने का या इतना ज़्यादा बोलने का, इतनी मेहनत करने की आवश्यकता नहीं थी। इसलिए जो लोग ना समझ हैं वो भी इकट्ठे करने हैं, जो समझदार हैं वो भी इकट्ठे करने हैं। समझदारों को समझना है और समझ के समझाना है और समझाकर फिर आगे बढ़ना है, रुकना नहीं है अगर ज़िंदा रहना है तो। और अगर भाई मरना है और ये सोच ही लिया है कि दुनिया में आए हैं तो मरना ही है, तो भाई बाबा साहब से पहले भी मरे हुए थे, बाबा साहब ने बड़ी मुश्किल से ज़िंदा किया, अब फिर दिन आगे मरने के तो फिर सौ दो सौ पाँच साल फिर मरो, फिर बच्चों को मरो। इस बार शायद ज़िंदा करने के लिए बाबा साहब या कोई बुद्ध जैसे व्यक्ति या फूले जैसे व्यक्ति नहीं आने वाले हैं। इस बार तो बस बाबा साहब ने कह दिया कि तुम्हारा रास्ता ये किताबें हैं, बुद्ध ने भी कह दिया कि धर्म तुम्हारा रास्ता है, महापुरुषों ने कह दिया कि यही रास्ता है, इस पर चलो, इकट्ठे हो जाओ, संगे शक्ति है, इकट्ठे हो जाओगे तो बचे रहोगे, सब चीज आ जाती है। जाट कितने थे? जाट को कुजात बोलते थे हरियाणा और पंजाब के अंदर, पाकिस्तान में भी जाट है, उनके पास कुछ नहीं था, जमीनें भी नहीं थी जो आज की समय है। एक जो सर छोटू राम, छोटू राम सर तो बाद में उपाधि मिली है, छोटू राम जैसा एक व्यक्ति जो पढ़ा लिखा था उसको ये समझ में आ गया कि भाई इकट्ठे अगर नहीं होंगे तो सब मर जाएँगे। बस वो यही कहता था हर चौपाल में जाकर, अरे इकट्ठे हो जाओ वरना मारे जाओगे, अरे इकट्ठे हो जाओ वरना मारे जाओगे।
वो जो कुजात और जिनको कहते हैं कि जाट में अकल नहीं होती या कम होती है, कहते हैं जाट रे जाट तेरे सर पे खाट, तो वो कहता तेरे सर पे कोलू, ऐसी ऐसी कहावत बना रखी है। वो इतना समझदार, इतना समझदार, इतना समझदार था कि उस व्यक्ति की बात समझ में आ गई कि इकट्ठा होना है। आज सत्ता किसी की भी आए, इंडस्ट्री किसी की आए, फैक्ट्री किसी की भी आए, जाटों का हिस्सा नहीं जाता कहीं से भी। वो पूरे पावर में रहते हैं, चाहे पंजाब के हैं, चाहे पाकिस्तान के हैं और चाहे हरियाणा के हैं। तो हमारी संख्या तो बहुत ज्यादा है। एक बार इकट्ठा तो होके देखो, पहले भी इकट्ठे हुए हो तो जीते हो, अभी भी इकट्ठा होगे तो जीतोगे, जहां जहां इकट्ठा होगे वहां वहां जीतोगे, जब जब इकट्ठा होगे तब तब जीतोगे, जैसे जैसे इकट्ठा होगे वैसे वैसे जीतोगे, और जितने जितने इकट्ठे होंगे उतने उतने जीतेंगे। तो जिद्द है जीतने की और जिद्द है इकट्ठा होने की। जुड़ेंगे जीतेंगे, जुड़ेंगे जिंदा रहेंगे, जुड़ेंगे बचेंगे, और जिद्द है जुड़े रहने की। इस जिद्द को अपने खून में शामिल कर लीजिए, क्योंकि ये पुरानी जिद्द है। हम मारे जाएंगे, हम सब मारे जाएंगे। कोई व्यक्ति ये सोचता हो कि मैं बहुत बड़ा अफसर, बहुत बड़ा पैसे वाला, बहुत मेरा किराया आता है, बहुत मेरी खेती है, बहुत मेरा विदेश में पैसा है, बहुत बड़ा मेरा देश में पैसा है, बहुत मेरा लगान है, बहुत मेरी दुकान है, बहुत इंडस्ट्री है, सब खत्म हो जाएगा जब क्रांति आती है, जिसका समाज खत्म हो जाता है। वो सबसे बाद में खत्म होंगे, वो अलग बात है, मगर खत्म होंगे, हंड्रेड परसेंट खत्म होंगे। क्योंकि जिसका समाज खत्म होता है वो जीव को कहते हैं कि ये लुप्त प्राय जाति है। ऐसे बहुत सारे कबीले खत्म हो गए जो बिखर गए, उनके नामों निशान तक नहीं है। और जानवर तो बहुत सारे ऐसे चले गए जो झुंड में नहीं रहते थे और अलग अलग रहते थे, वो सारे मारे गए। उनकी जातियां, उनकी प्रजातियां विलुप्त हो गई। उनको बचाने के लिए सरकारों को प्रोजेक्ट चलाने पड़ते हैं कि ये विलुप्त जातियां हैं। ऐसे ही विलुप्त हो जाएंगे शेड्यूल cast सारे के सारे और ये सवर्ण समाज सारे सारे, नामो निशान नहीं बचेगा, अलग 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 रहेंगे। और अगर एक साथ आ गए तो उनका नामो निशान नहीं रहेगा जो उनको मिटाने के लिए आते हैं, वो खत्म हो जाएंगे। तो लड़ाई है जिंदा रहने की और लड़ाई है बचने की। और लड़ाई का मंत्र है कि जो इकट्ठा रहेगा वो बचेगा और जो इकट्ठा रहेगा वो जीतेगा, चाहे वो पढ़ा लिखा है या नहीं है, चाहे वो अमीर है, चाहे अनपढ़ है, चाहे गरीब है, चाहे बेवकूफ है, चाहे अकलमंद है, चाहे अफसर है, चाहे चपरासी है, चाहे किसान है, चाहे मजदूर है, चाहे सड़क पे पागल घूम रहा है, चाहे कहीं अफसर बैठा हुआ कहीं जज जजमेंट दे रखा है, इकट्ठा सबको होना पड़ेगा। धन्यवाद।